नमस्कार, बिजनस टिप्स औंट्रिक्स में आपका स्वागत है दोस्तों मेरे चैनल को जादा से ड़ादा सस्क्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें क्योंकि हम आपके साबने बिजनस की कुछ ऐसे टिप्स औंट्रिक्स लेकर आते हैं जो आपके लिए जाना भेहद इंपॉटन्ट और आपके लिए भाज़ादा गुनकारी होती है तो चलिए दोस्तों आईए आज क्या वीडियो देखते हैं कि वीडियो में कौन से बिजनस के बारे में हम आपको बता रहे हैं जिससे आप कम इन्वेस्टमेंट करके भारी मुनाफ़ाग एक खमा सकते हैं जिया दोस्तों इससे पहले हमने एक वीडियो बनाया था जिसमें हमने आपको बताया था आप तीन तरीके से एड़टाइजमेंट बिजनस कर सकते हैं सबसे पहले हैं आप CBC एड़टाइजमेंट करके लोकल एड़टीजमेंट मैगजीन के माध्यम से आप यह बिजनस कर सकते हैं जिया दोस्तों उस वीडियो में हमने सिर्फ आउटवर्ट एड़टाइजमेंट बिजनस के बारे में आपको बताया था जिया दोस्तों दो जो बच्चे Classify Booking Center और लोकल एड़टीजमेंट मैगजीन इन दोनका जो बिजनस है आज हम आपको इसके माध्यम से आपको पूरी पूरी जानकारी देना चाहरे हैं इस वीडियो में हम आपको Classify Booking Center और लोकल एड़टीजमेंट मैगजीन का बिजनस जो है वह करके आप कितना कमाएंगे इतना किस में इन्वेस्ट होगा ये बिजनस आप कैसे स्टार्ट करेंगे आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं चलिए दोस्तों शुरू करते हैं शुरू करने से पहले आपको एक बात बता दे जिन्हों ने अभी तक हमाये चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सबसे पहले जाईए सब्सक्राइब कीजिए चलिए दोस्तों अब हम आपको बता देते हैं Classify Booking Center क्या होता है जितने भी निउस्पेपर है उसमें आप देखते होंगे छोटा छोटा एड रहती है जैसे कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं जिया दोस्तों यह एड कही तरीके के हो सकते हैं किसी का documents अगर कभी खो जाता है तो वह अपना documents जो है वापस लेले के लिए जो है एक ad news paper में छपवा देते हैं जिया दोस्तों इसके बाद किसी का स्वरगवास हो जाता है इसका ad आप देखे होंगे कोई आदमी है जो अपना नाम चेंज कराता है उसका ad आप देखे होंगे matrimonials ad यानि शादी विवा का जो ad है वो भी आप देखना होगा कोई company है कोई अपना product या service sell करने के लिए अपना आपको advertisement देती है तो दोस्तों ये सारी ad आपने देखे ही होंगे इसके बाद आपने school, universities, college वो अपना admission के start होते है तो उसका ads देते है वो भी आपने कभी कबार देखा ही होगा जै दोस्तों इसके बाद placement agencies यानि की requirement जो provide जो अन्वजन्सी है वो भी अपना ad इस paper के माध्यम से दे देती है जै दोस्तों इस तरीके के ads आपने सूचे है कि ये एक ad से book होते है जै दोस्तों कैसे ad से paper में आते है जै दोस्तों इस paper में ad जो आता है वो classify booking center से आता है और ये उन्हीं के through book किया जाता है जै दोस्तों जो अलग-लग newspapers होते है उन्हीं का अलग-लग classify booking center होता है जिया दोस्तों वहाँ पर add पहले collect किया जाता है अपने आज पास जो भी newspaper आते हैं उसमें अगर आप add देना चाहते हैं तो आपको Classify Booking Center पर आपको protect करना होगा आपके पास जो भी Classify Booking Center होगे उस पर जाकर आप contact कीजे आप किता invest करना चाहते हैं और इतने का जो है वो add देना चाहते हैं जिया दोस्तों तो वह आपकी पूरी-पूरी help करते हैं आपका add जो है वो newspaper में add करते हैं आपसे पैसा लेते हैं और यह सब add क्ले करके Classify Booking Center और एक newspaper वाले को देते हैं इसका जो पैसा होता है यानि कि जो charges होते हैं वो भी उनको देते हैं और इन newspaper को add में छापते हैं जिया दोस्तों Classify Booking Center है यह कोई भी ले सकता है नियूसपेपर वाले से आप लेकर इस तरीके से आप booking करके आप add collect करके उनको देंगे जिया दोस्तों तो आपको उसमें commission मलता है जिया दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कि हमें commission कितना मिलेगा जिया दोस्तों commission की बात है तो हमें approximately 15% लगबग 15% तक commission आपको इसमें मिल जाता है जिया दोस्तों जैसे माल लीजिये आपने एक याड एक हजार रुपे का sale किया है तो उसमें 15% जो है लगबग आपको 1500 रुपे आपको बचेगा जिया दोस्तों यह चोटो चोटो जितने भी आड्स आपने देखे होंगे निस paper में वो minimum कम से कम कोई भी है वो 500 से कम का नहीं होता है इस तरीके से आप सोच सकते हैं कि अगर आप बहुत दिन में पूरा दिन में अगर आप 200 आड्स कलेक्ट कर लेते हैं चोटा चोटा माली जी अगर आप कलेक्ट कर लेते हैं तो यह पुलकुल बिलकुल 10,000 रुपे का आपका हुआ जै दोस्तों 10,000 में आपको 15% मिलेगा 10,000 का 15% जो है 15,000 रुपे आपको फूरे दिन का मिल जाएगा जै दोस्तों अगर आप एक दिन में 20 आड्ट भी आप कलेक्ट करके दे देते हैं तो आपको सीधा सीधा 15,000 रुपे आपको अराम से प्रति दिन मिल सकते हैं जै दोस्तों इसी तरीके से आप ये बिजनस करकर एक अच्छा खासा प्रॉफिट कम आ सकते हैं जै दोस्तों चलिए अब हम बात कर लेते हैं क्लासिफाइ बुकिंग सेंटर हम लेंगे कैसे इसमें कितना इन्वेस्ट होगा ये लेने के लिए आप अपने नजदी की जो है जिस भी आप उस पेपर का क्लासिफाइ बुकिंग सेंटर लेना चाहते हैं उनके ओफिस में जाएए जै दोस्तों आपके आसपा जो इसका ओफिस है आप बोलिए जो हम Classify Booking Center लेना चाहते हैं और आप अपने area में जहां आप लेना चाहते हैं पाज जो है आपका address दीजे तो दोस्तों आपको ये Classify Booking Center मिल जाता है जिया दोस्तों तो आपका पाज से 10,000 रुपया इंवेस्ट हो जाता है पाज से 10,000 रुपया अगर आप इंवेस्ट करते हैं तो ये Classify Booking Center आपको मिल जाता है और आप जो ad collect करके news वाले को देंगे तो आपको इसमें commission जरूर मिलेगा इसके लिए आप छोटा कही भी office खोलेजिए जिया दोस्तों आप मालने जिए किसी चीज का shop खोले हुआ है उसमें काम करते हैं तो वहाँ भी आप इसका business कर सकते हैं जिया दोस्तों बात करते है local advertisement magazine business क्या है इसमें आपको कितना invest करना पड़ेगा यह आप business किस तरीके से start करेंगे और आप इससे कितना profit कमा सकते हैं यानि की दोस्तों नाम से ही इस पस्ट है local यानि local advertisement यानि की विग्यापन और magazine लोकल यदि आप विग्यापन वाला magazine चाप कर और उसे door to door पोचाने का या किसी फिन newspaper में चपवा कर आप business करते हैं तो इससे बोला जाता है कि आप local advertisement magazine business इसके लिए तो सबसे पहले आपको ad collect करने होंगे जिया दोस्तों इसके लिए हम आपको बता देते हैं रोजगार सभचार का जो business आता है weekly आता है एक सबता में या एक बार आता है तो इसमें क्या होता है सिर्फ business के भारे में ही यानि कि रोजगार के बारे में ही दिया होता है जै दोस्तों इसी तरीके से ही आप magazine चाप कर या छोटा सा ad चाप कर आप इसका business असानी से कर सकते हैं इसके लिए सबसे पहले आपको ad collect करना होगा आपको शुरू में starting में आपको थोड़ी सी परशारे ज़रूर होगी लेकिन यदि आप दो चार बार collect कर लेते हैं और छाप देते हैं तो ads देने वाले लोग जो होंगे उनको पता चल जाएगा कि आप इस तरीके का बिजनस करते हैं तो आपको directly contact करके भे लोग जो है आपके पास आड पहुचा देते हैं उसका जो पैसा आप फ्रीस लेंगे वो भी आपका ही होगा जै दोस्तो आड कलेक्ट करने के लिए आप अपने area में आप अपने आस पास जहां तक आपको ये पहुचा सकते हैं या फिर उससे भार जाकर आप पहले आड कलेक्ट कीजे इसके लिए आप किसी बिजनस मैन का आड लीजे कोई दुकान है कोई शौफ है मान लिजे किसी कपड़े का दुकान है कपड़े, चपल, जूते की दुकान है रेस्टरेंट्स है, होटल्स है इन सबसे आड लीजिए छूटा-छूटा और इसे चापिए या दोस्तों जब आप इसे चापेंगे जब लोग आने जाने लगेंगे लोगों को पता चलेगा यहां इस तरह कई शॉप है या इस तरह के प्रोड़क्ट्स है तो उनको पता चल दाएगा तो लोग वे पढ़ना पसंद करेंगे इसके बाद जब आप यह शुरू कर देंगे तो कोई शॉप है, कपड़े का दुकान है या फिर कोई मुबाइल की दुकान है जो दोस्तों कभी हमें छूट देता है 10%, 20%, ओफर कभी देता है तो वो जो है आपके पास आएगा छपवाने के लिए उसमें जो आपकी मैगेजिन है वो छपवाने के लिए आएंगे यानि कि अपना एड देने के लिए आएंगे तो वह आपसे चार्ज लेकर आप उसे कर सकते हैं इसी तरीके से कोई मुबाइल की शॉप है किसी मुबाइल का आपको उफर आया तो वह मुबाइल वाले जो आपके पास आएंगे और आपको बोलेंगे कि हम आपको एक आड दे रहे हैं वो आपको छापना है आप उनसे फीस लीजिए चार्ज लीजिए आप जो लेना चाहते हैं उस आड को आप छापकर डोर टोर पहुचा दिये जिए या आप जैसे पहुचाना चाहते हैं वैसे आप पहुचा सकते हैं तो दोस्तो ये business हुआ local advertisement market business जिया दोस्तो इसमें शुरू में आपको थोड़ा सा परिशानी होगा आपके पास computer और printer नहीं है तो computer और printer खरीदना होगा जिया दोस्तो इसके बाद आपको कुछ जो है अगर आपको सबताहिक देते हैं एक दो तीन लड़के को रखना होगा जिसमें आप अपने area के हिसाब से आपको कितना invest होगा दो से चार बार आपको चापने में market में भेजने में आपको problem होगी थोड़ा सी परिशानी होगी इसके बाद जब आप इस business करने लगेंगे तो आपको सबको पता चल जाएगा कि आप इस तरीके का business करते हैं और वहाँ के लोगों को भी पता चलेगा कि आप ये business कर रहे हैं या इस तरीके का business आपके area में start हुआ है magazine आती है और जो पूरा market का add होता है वह हमारे magazine में छबता है तो आप दोस्तो इस तरीके से भी business कर सकते हैं या दोस्तो जहां तक बात है profit की profit मान लीजे शुरू में तो आपको थोड़ा सा profit होगा नहीं free में add आप लिखिए या दोस्तो वह add डाल कर आप थोड़ा सा invest कीजिए या दोस्तो जब आपका यह business चलने लगेगा तो आप उसके बात charge कीजिए जितना वर्जी आप उससे charge कर सकते हैं 100 रुपे, 200 रुपे, 300 रुपे के add के या दोस्तो यदि आपके पास 100 add भी पड़े आता है अगर आप 200 रुपया भी charge करते हैं तो आपके पास 20,000 रुपे का हो गया जब दोस्तो वन विकली आपको 20,000 रुपे हो जाएंगे आप महीने में आराम से 80,000 रुपे कमा सकते हैं तो दोस्तो आशा करती हूँ आपको यह business पसंद आया होगा मेरी इस business को आप अच्छे तरीके से start भी कर सकते हैं और मेरी इस वीडियो को लाइक, सिस्क्राइब, शेयर करने ना भूले और मेरी इस वीडियो को लाइक जरूर करें क्योंकि हमें कुछ ऐसे ही और वीडियोस बनाने की प्रेना मिलती है